और हम आगे हैं एसी स्टेंडर कुछ में इसका नंबर एक है एक्ष्टा बन जारिए दोस्तो है अगरत जारी दोस्तों आद ना है आद एक शारी औरेम कने शारी ने अजाता है एलропामर आद एक शारी थुंदर्ट पे इसके ठीड़ है अहां एक जाने होगा जारी देखी निरुट। को दो जाले कि अव्डे बित निरुट। भीडित पर तुज हो लग भी लागे इसे कंगा, जाया जरणे हैं, जा सुद्ध। झाले में हो दो दो इन्दर लाई दर लुट। और पाइनली में डिग्रोट जंक्शन पर उतर गया हूँ कि अल्लापाग इसको अपनी मंजिल पे साथ करिया से पहुचाए अज सलाम आलेकुर जोटो मैं हूँ जोएब और आप देख रहे हैं I'm a Manai's Train Vlog मैं इस वक मौझूद हूँ कराची केंट डेलवे स्टेशन पे और मैं आपको यह भी बता दूँ कि यहां आने का मेरा मकसद क्या है आज डेट है 22 माई सन 2024 और यहां आने का मेरा मकसद है कि स्याल कोट यह और बावल पूर रहीम यार खानवालों के रहे एक खुशकबरी है और वो खुशकबरी है कि नाइन अप अलामक बाल एकपरस में एसी स्टेंडर्ड की मन्सूरी पास हो गई और आप नाइन अप अलामक बाल एकपरस में एसी स्टेंडर्ड एक जाया करें अवाहित फोज लगाई है एक एसी स्टेंडर्ड है लेकिन चले बहुत अच्छी न्यूज है स्टेंडर्ड को में बड़ी मुभारक बात प्रेस करता हूँ क्योंकि स्टेंडर्ड कराची से जाने वाली वाहिद यही ट्रेन है नाइन अप अलामक बाल एकपरस जिसमें मुसाफिर एसी के उससे महरूम रह जाते है तो उनके लिए बड़ी अच्छी न्यूज है कि नाइन अप अलामक बाल एकपरस में जो कराची से स्याल कोट के दर्मान चलती है कराची से डिपार्टिंग कर नाइम है उसका साड़े तीन बजे का तो उसी के सिल्सले में आया हो तो अभी ट्रेन है काफी तो जैसे नाइन अप अलामक बाल एकप प्लेस होती है तो इंशाल्ला आपको उसका पूरा व्यू भी करवाऊंगा पूरा विजिट भी कराऊंगा उसकी कूलिंग बगएरा और तोड़ी से उसमें जड़नी भी करेंगे तो अभी बेट करते हैं नाइन अलामक बाल एकप्रेस का जैसी वह आती है तो फिर आपके साथ मैं मैं इस वक मौझूद हूँ प्लेफ्राम नंबर पांच पे पुल के उपर और यह आप मेरे नीचे गाड़ी देख रहे हैं इस वक टाइम हो रहा है अभी तीन बज़े का और यह जो ट्रेन है यह है 34 डाउन पार्क बिद्निज एकप्रेस जो के लहोर से अभी कुछ 15 मिंट पहले अराइव होई है और उसी साफ से यह आज तक्रिवन तक्रिवन कुछ चार घंटे 50 मिनट लेट कराची पहुंची अब देखते हैं कि कराची से इसको अगर इसी गाड़ी को निकाला जाएगा तो ये तीन घंटे ऴॉशिंग लैन में लगेंगें इसके यहां से भी इसको इसको एंटच वोगा वो इसको वाशिंग लैन में ले जाएगा और अगर स्पेर रैक निकालते हैं कोई दूसरी अगर इस पेर में रैक होगा तो अपने टाइम पर रवाना होगी हम वेट कर रहे है नाइनआ पर्लामक भाल का जिसका एलान हो गया ऐह noe2 पे प्लेस हो जाएगी Subscribe और आज भी और 41 अप करा करम एक प्रेश भी तक प्लेटफॉर्म पे प्लेश नहीं हुए तो चलिए जब तक नाइन अप आ रही है जब तक आपको और ट्रेनों कभी दिखाते हैं कौन कितनी लेट है कितना असल मक्सद तो एसी स्टेंडर्ट कवर करना है नाइन अप का लाम और फाइनल नाइन परलांग बाले एक तर स्केशन दोपे प्लेस हैं मैं जा रहा हूं एसी स्टेंडर्ड की तरफ जो के सबसे लाच्ट में लगाया गया है अब उससे पीचे बस पावर में की कोच है और उसके बाद एसी स्टेंडर्ड से पहले जैट सी यू त्रेसर टेज देख लें जो के आज नाइन अप कर लीड करेगा कराची से स्याल गोट के दरम्यान और हम आगाए एसी स्टेंडर्ड कोच में जिसका नंबर कुछ ऐसा है कि एक्ष्ट्रा वन के नाम से आपको टिकेट कराना पड़ाएगा इसका नंबर नहीं रखा एक्ष्ट्रा वन है चलिए थोड़ा सा अंदर का विजिट करते हैं इसका एक डबाल अब इसके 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 अब आगा इसके इसके कि आपको पुरूँ तकरीबन फुली है कि कुछ के बिन खाली है जिसमें मुशाफिर आ रहे हैं अभी अभी प्लेस होई है कैंडी स्टेशन पे और कूलिंग की बात करूं तो कोई खास नहीं लग रही मुझे एक जैसे महसूस होता है इसी में गुष्टे साथ ही जैसे ठंटी हवाइग आती है इस तरह का तो इसा कुछ भी नहीं महसूस हो रहा एक नॉर्मल ऐसा लग रहा हाली पैन चलने लेट्स सकते है कोई कूलिंग बढ़ाएं या फिर आके जाएक कर्मी भी बहुत ज्यादा है अभी तक में आयों कोई ऐसी महसूस में हो रहा है कि पुरानी पाकिस्तानी यह को जारी है दोस्तों आज नायनाप अलांग बाल एक प्रेस के था देशी स्टेंडर्ड जोगे पुरानी सीफाई कोश है पाकिस्तान की मेट पाकिस्तान और दोस्तों का मैंने अंदर कभी तुला रिव्यू लिया है मुझे कूलिंग तो कोई खास नहीं ल तो बदरिया हो सकता है गर्मी के हैसे थोड़ा पा लेकिन वह मज़ेदारी एसी स्टेंडर्ड की कूलिंग में नहीं आई है कि आए एक नदर इसके वाश्रूम पर माल लेका है कि इसी स्टेंडर्ड के कि यह दो हो गया दोस्तों इसी स्टेंडर्ड का रिव्यू आप थोड़ी सी में बात पहले तो आप से इसके कराए कि बढ़ा ब्ड है कि यह स्टेंडर्ड का का रख फाइक दो दोस्तों अगरसी स्टेंडर्ड के करायकई में बात और करूं तो यह स्टेंडर्ड की वह रखी कई ए 5800 रुपर और जो भाई श्याल कोट जाना चाहरे हैं तो श्याल कोट की बड़ते इसकी 7200 रुपरी यह है इसका वहाई एसी स्टेंडर्ड का फेर जो कि मैंने आपको बताया और आप भी इसके इन पर भी देख रहे है और इंजनी फाइनली लक्षू का इसमें ZCU 3320 और ठीक साड़े तीन ब से तीन से चार घंटे श्याल कोट के लगए लो तो यहां के कुछ मसाफरते बात हुए वो भी कह रहे हैं एसी स्टेंडर्ड जो है बिल्कुल वर्किंग नहीं कर रहा बिलोर भी उसका काम नहीं कर रहा और एकॉनमी क्लाज जैसी फिलिंग आ रही है उनको अंदर बैट के बीचारे जिनों ना कराची से याल कोट के लिए जा रहे हैं 7800 रुपे की बर्थ खरीदी वे उन्होंने तो उनको बड़ी मायूस से हैं कि एसी तो लगा दिया लेकिन किसी काम कर नहीं है वो कह रहे हैं इससे हम एकॉनमी क्लास में सहीथ है यह बाइजान करें सर आप ताम बाइजाने के तो मिरा पसीने आया है बागा ता बाहरा आगे जाए जिए बस यही मैं बूलों कि आगे का समारा चलें दुआ करते हैं आगे जाए कि काम करें तो अगल आजा है पेसे तो ले जिए शुनमें 700-600 बचा सुरू की है वाना काम भी कर रहे हैं इसी अंदर बाहर आगे खड़े होगे अगर इससे तो अचा तो आदमी लोकल करवा लेता हो दुनमामी क्लास में वह अची तो यह दोस्तों यह इसी स्टेंडर्ड लगे है इसका यह रिवियो है 5800 या 7800 या 7600 एक बहुत बड़ा मांड होता है करीब आजमी के लिए मिटल क्लास बंदे के ल अगर उरको सर्वीज भी ना मिले तो यह तो दोस्तों फैर कहीं की इनसाफ नहीं हुआ ना तो वह बोलता है मैं तीन अदार एक सो पजास का डिकेट लेके इकॉनमी के लास नहीं पैड़ी है देससे अच्छा जो सो टाइम हो रहा है चार बजगे चालिस मिनट और नाइन अप अलावक बाल एक परस कराची कराची केंड़ी से दस मिनट लेट डिकार्ट हो रही है हम बिल्कुल लास में करें लिए हौन के आवाद नहीं आ रही लीट परेस की जैट सीव त्रेसर टेस लेकिन दो डिप और जो ये जस्ट मिनट रेट हुए है नाइन अप अलामक बाल ये इसकी लेट की वज़ा भी सिक्डाउन ग्रीन लावर्ट से कराची कराची रहा है चलना है लिए जिसकी लीट पर है जी यू नाइन दिरो फाइव प्लेट फार्म नमबर दो पे अराइव हो रही है और ट कि ये सामने से आ रही है तो जैसे ये प्रेट फॉर्म तीन पर लगी है उसके साथ ही हमारी नाइन अप को रवानगी का परवाना दे दिया है और फाइनली अब हम लोग कराची कैन रेलवेश शुशन का प्रेट फॉर्म नमर दो को अलविदा कह रहे है चोटी सी जनरी का स्टार्ट हो चुका है अब ये हम थोडा सा ये प्रेट फॉर्म को कवर करते हैं ये फ्रेट फॉर्म दरा गुज़र जाए उसके बाद हम चलते हैं दुबारा से अपने असी स्टेंडर की कोच में और ये देखते हैं कि चलती ट्रेन में क्या रिस्पांस से कूलिंग का इसकी खड़ी गाड़ी में तो मुझे कूलिंग आपको हमादा है हंडेड में से 20 परसन मुझे वर्क करती नदर आवी कूलिंग बिल्कुल नहीं थी मामूली सी बहतर कूलिंग थी लेकिन उसको कूलिंग ने कहांगे अब चल्ची ट्रेन का थोड़ा सा किन बचके 40 मिन पर कराची केंट से डिपाइड होगी है नाइना बलांग पर रहते हैं और मैं फाइन ही आगया हूं दुबारा इसी स्टेंडर की कोच की तरफ अभी चलके देखते हैं इसका क्या है अंदर आया हूं तो कुछ कद्रे बहतर मौल हो चुका है जिसपर स्टार्टिंग में था उससे कुछ बहतर कूलिंग हो चुकी और लेकिन यह है के कम्याब हो यह स्टेंडर्स तक्रिपन सारी स्टें फूल है और कूलिंग की भी अगर कुलिंगी आप देख सकते हैं मेरी आणत पसीना ने खुश्क हो रहा इस चरह की कोलिंगी के पसीना भी अभी तब खुश्क हो रहा लेकिन यह कि कह रहे के काम करेंगे इस पर कुछ होगी बहतरी तो बात यह कि अभी लगेवे इसको दो दिन ने हो और कंप्रेंग आना करी आप लेकिन देखते हैं शायद रात तक बहतर हो रहा है अभी तो को खास बढ़नी है तस नॉर्मल है गुजारा है जिसको कहता है और कर्मी के अब बात करूं तो कराची में कर्मी बहुत रहे है इस तबग भी पारा कम शेकम 41 42 को उस्टा के तक हो रहा है कर्मी का तो ब कि इसरे बंद एसी की सीट कराते है कि इसको अराम में जाए और बैट लग हो जाए कि एसी की कूलिंग सही कार ना करें यह विए एक बैट लग हो जाए कि दोस्तों मैं इकॉनमी किलाज के के बिन में आगे बैट गया हूं और बड़ी अच्छी हावा लग रही है और मेरा कि इसके बेटा है बिल्कुल खाली है और यह चोटी सब्सक्राइब कर दोस्तों में आगे बैटा हो जाए लेकिन अभी के अवाले से तो बिल्कुल मता है लोग भी बड़े महां पे मायूस है और परिशान है विचारे कि इसना बैसा लगा है हमने लेकिन हमें मता निया रह तो यह मैंच इसके में बेटा है बिल्कुल खाली है और यह चोटी से मेरी जर्णी नहीं है डिकरोड से की डिकरोड जंचिन और जैट सेविए उदबर दूहाँ अडा तावा आईए तोड़ा जैट सीवी के पिक अप को एंजॉय करें और यह कुछ मंदर रहे शारा है फैसल का ताइम हो रहा है पूरे चार बचे का और नाइना प्लांग पाल एक पर डिगोड इस्टेशन जंक्शन पर अप्रोच बना रही है और हमारा डबा लास्ट का है तो इसलिए हमें प्लेट फॉर्म से महरूम रहेंगे आखरी डबो में यह बड़ा प्रॉब्लम होता है कि प्लेट फॉर्म से रहते हैं सिंगल पर्सन का तो कोई शू नहीं होता फैमिली वालों के साथ पहुंची जाए प्लेट फॉर्म पर लेकिन अभी मेर से भीचे भी तीन बोगियां हो रहे हैं और बिल्कुल जरा सा रहे गया है समझने में दो रम से हार गया है और फाइनली मैं डिग्रोट जंक्शन पर उतर गया हूं क्योंकि मुझे चोटी ती जलनी करनी ती आपके सा वह इसी स्टेंडर की प्रोच दूआ करता हूं उसको एसी काम करने लग जाए गुजारे वाला काम कर रहा है वो जो गर्मी में एक स्थंड पा देने वाला जो मौसम होता है वो नहीं चल रहा फिलाल तो ये दो दिन बाद कवरिज करने के मेरा मक्सित यह था पहले दिन तो अब फाइनली नाइन पलांग बाल एक प्रेस डिंग रोट जंसन दे डिड़बाट हो रही है एक्स्ट्रावन है इसी स्टेंडर कोच का नंबर और यह आखर में प्रेट मैं और इस तरह में इस ट्रेन को फिया माल अल्ला कहते हैं कि अल्ला पाग इसको अपनी मंजिल पे स सब्सक्राइब नाइन पलांग बालेक उसको रवाना कर दिया है और हम भी अब इस जनली को इस को यहीं पर खतम करेंगे और मिलेंगे आप से किसी और अच्छी वीडियो में किसी नए सफर के साथ तब तक के लिए बना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा पाकिस्तान जिन्दाबाद पाकिस्तान रेलवेस पाइंडाब